इस्राइल हमास युद्ध ने पूरे मिडलीस्ट को सुलगा कर रख दिया है जिसकी वज़ा से लाल सागर, बाबल मंडे, अरब सागर, हिंद महा सागर और स्टेट अफ हर्मूस ये वो इलाके हैं जहांपर यमन का हूती लगातार, ड्रोन, मिसाइल और रॉकेट हमलों से अम दरसल इस पूरे समुदरी इलाके में अमेरिका और पश्चमी देशों के कई युद्ध पोत तैनात हैं, जिन पर हूती ताबर तोड हमले कर रहा है। लेकिन हूती पर लगाम कसने के लिए अमेरिका और बिटेन ने यमन के भीतर हूती के सैने ठीकानों पर कई हमले भी किये हैं, लेकिन हूती पर इन हमलों का तिल भर भी असर नहीं पड़ा है। हूती ने दावा किया है कि उसने एडन की खाड़ी, हिंद महा सागर और अरब सागर में मालवाहत जहाजों पर मिसाइल और ड्रोन हमले किये हैं। इन हमलों को लेकर हूती के प्रवक्ता ब्रिगेडिया जर्नल याया सारी ने बयान भी दिया है। उनका कहना है कि हूती ने एडन की खाड़ी में इसराइल से जुड़े दो जहाजों पर ड्रोन और बैलेस्टिक मिसाइल से हमला किया है। हूती के मुताबिक एडन की खाड़ी और अरब सागर में MSC डियागो और MSC जीना पर हमला किया गया है। इसके बाद अरब सागर में एक अन्य जहाज MSC विक्टोरिया पर भी मिसाइल से दो बार हमला किया गया। पहला हमला हिन्द महसागर में और दूसरा हमला आरब सागर में किया गया नफधति अल्कौात अल्मसलषत अल्यमनीया अमलियटन मुचतरका मिन खिलाल अल्कौात वैज्डेशाल्ग उसलाह आर जविल्मसयर व्लकौत सारूख्या इस्फिनेंघ से इस्जीन आरेश यूले सेथे इसेद एावकरा, कर mówके वस्फिनें इस्फिन Spaßरोपिना। इस्ती मे मे इस्जानाी। इस्ती एावकरा, खर्वची उस्फिना इस्ती आरेश्म weirdos जावकरे, Candis意 icons우 इस्ती इस्ती है, क्वेल एकरी सीदयां। इस्क्ती हुरी इस माई हुटी के नेता अब्दूलमालिक अलहुती ने कहा है कि जो भी जहाज इसराइल या कब्जे वाले फिलिस्तीन तक सामान की सप्लाई लेकर जाएगा उस पर हमलाज जरूर होगा चाहे वो जहाज कहीं भी जा रहा हो माई लड़ूालि इसराइली उला रफ तष्मल ऐा सफन लजाएगा लागा जिलामदाद लाजजाद प्रलाज बदारी इसराइली वाई भी जहाज इस तत्चे यह लेस्ते लमस्ळाला प्लस्टोनां इस तरके करके तबाइन। उन्हें जिन मालवाहत जहाजों पर ये हमले किये हैं, उनमें से MSC Diego पनामा का जंडा लगा कर ओमान से जबूती जा रहा था, जबकि MSC जीना श्रीलंका से जबूती जा रहा था, वहीं MSC Victoria पनामा का जंडा लगा कर भारत की तरफ बढ़ रहा था, हाला कि हूती के इन हमलों क को लेकर अमेरिकी सेना सेंट कॉम ने अलग ही दावा किया है, उसका कहना है कि जिन तीन ड्रोन और एंटी शिप बलेस्टिक मिसाइलों को हूती ने एडन की खाड़ी में दागा था, उन्हें या तो गड़बंदन सेनाओं ने मार गिराया, या फिर वो समुद्र में ही गि किये गए, इनमें वो जहाज भी शामिल है जो इसराइली बंदरगा की तरफ सामान लेकर जा रहे थे